दुम्री उपचनों के लिए NDA ने आज सुपाठी की यशुदा देवी को बनाया उमीद्वार जा मुमो की बेबी देवी और आज सुपाठी की यशुदा देवी 17 अगस्त को करेंगी नामंकर संकल प्यात्रा के मदे नजर भाजापा की हुई बैठक साथ चर्नों में प्रदेश भर में होगी यात्रा जन सभाओं का होगा आयुजन शहीदों से जुड़े धरोहर और धार्मिक स्थल भी होंगे पड़ाओ स्वतन्तरता दिवस समारों को लेकर राज भर में हुआ अंतिम पूर्व भ्यास हर घर तिरंगा और मेरी माटी मेरा देश अभियान को लेकर भी कई कारिक्रम आयुजित और गिरीडी के लाल शहीद अजय कुमार राय का पार्थिव शरीर पहुंचा पैत्रिक गाउं अंतिम दर्शन के लिए उमड़ा जन सेलाब केंद्रे राजिमंत्री अर्णपुन्न देवी ने शहादत को किया सलाम नमस्कार खबरेजार खण में आपका स्वागत है मैं हूँ रोजुराम और अब समाचार विस्तार से डुम्री विधान सभा उपचुनाव को लेकर सरगर में तेज हो गई है आस सुबा आजसुपाठी के अध्यक्ष सुदेश महतु भाजपा प्रदेश मुख्याले पहुचे जहां उन्होंने भाजपा के प्रदेश परभारी लक्ष्मिकांत वाजपेई प्रदेश अध्यक्ष बाबुलाल मरांधी और संगठन मंत्री करमवीर सिंस समेत अन्य ने से मुलाकात की इसके फोरण बाद आजसुपाठी द्वारा एक प्रेस वारता आउजित कर दुम्री विधान सभा उपचुनाव के लिए एंडिये समर्थित यशोधा देवी को प्रत्याशी बनाने का एलान हुआ जोस के साथ एक्ताबद हो करके नियोजनावद तरीके से चुनाव लड़ेगी यह भी तैब हुआ कि वहां से आजसुपाठी का प्रत्याशी होगा पाठी में दिने लिया है कि तिस दुम्री विधान सभा उपचुनाव के लिए एंडिये की तरफ से आजसुपाठी मुहित्वार श्रीमती जसोधा देवी राक्नांदुबंकारे शोथियर दामतर पक्तों की धर्भत्त्ति होगी पाठी के वरिष्ट नेता प्रदी पर्मा ने रांची में आयोजेत् मोद्र्वादाता संवमेलन में बताया कि संकल प्यात्रा 7 चरुनों में पूरे प्रदेशबर में होगी उन्होंने बताया कि इस यात्रा के माध्यम मोद्हयन से पाठी राजिसरकार की नाकामियों को उजागर करेगी 20 आत्रा के करम में जन सभाओं का आयजन होगा साथ ही शहीदों से जुड़े धरुहर और धार्मिक इस्थल भी इसके पड़ा होंगे मुख्यमंत्री हेमन सुरेन आज राची में एक मौल के उधगाटन समारों में समलित हुई इस दोरान मुख्यमंत्री ने अपनी धर्म पत्नी कलपना सुरेन के साथ कुछ देर मौल का औलोकन किया साथ ही फिल्म भी देखी उन्होंने कहा कि वे जिम्मेदारियों और वस्तता के कारण अब पत्नी संग फिल्मों का आनन्द कम ले पाते हैं हालांकि वे भी पहले सिनेमा घरों में फिल्म देखा करते थी एक सवाल के जवाब में उन्होंने कहा कि पुराने फिल्म अभिनेता उन्हें अधिक पसंद है बनी है यहाँ पर और इस थियाटर का उद्गाटन गदर मोबी से हुई है अब उनकी कुछ जल्कियों को हमने देखा है और वैसे तो अभी जिस जिम्मेवारी के साथ चल रहा हूँ उसमें थोड़ा वक्त कि कमी के वज़ा से मुझे नहीं लगता है कि मैं आपको सही सही बता पाऊंगा कि कब हमने पती-पतनी संग मोवी देखा है लेकिन ये बात जरू कह सकता हूँ कि हमने भी सिनेमा हौल में मुझे देखे पंदरा अगस्त को स्वतंतरता दिवस के मौके पर होने वाले समारूक लेकर आज राची के मुराबादी मैदान में फुल ड्रेस रिहरसल हुआ पंदरा अगस्त को राश्ट धवच फहराएंगे इस सिलसिले में आयोजित होने वाले समारो का आज फुल ड्रेस रिहरसल हुआ डियाईजी अनूप बिर्थरे राची के उपायुक्त राहुल कुमार सीनहा और वर्ये पुलिस अधिक्षक किशोर कौशल भी मौजूद थे डियाईजी और उपायुक्त ने परेट की सला मिली और सभी पार्टियों को परेट से संबंधित आवशक दिशा नर्देश दिया इस मौकी पर वर्ये पुलिस अधिक्षक ने बताया कि कारिकरम में आने वाले सभी आगंतुकों की गहनता से जांच की जाएगी उपायुक्त और वर्ये पुलिस अधिक्षक द्वारा समारोस्थल का मुआयना कर शेश आवसक तैयारियों को सासमय पूरा करने का नर्देश दिया गया करमवीर की रिपोर्ट उपराज़ानी दुंका में स्वतंतरता दिवस समारो की तैयारी को अंतिम रूप दिया जा रहा है मुख्य समारो दुंका के पुलिस लाइन मैदान में होगा जहां जहारखन के राज़पाल सीपी राधा कृष्णन रास्टिय ध्वजा रोहन करेंगे और मिली जुली परेट गारत की सलामी लेंगे संथाल परगना के पुलीस ओप महनिरिक्षक दुंका के उपायूक्त और पुलीस अधिक्षक ने अधिकारियों के साथ दुंका के पुलीस लाइन मैदान में 15 अगस्त को होने वाले स्वतंतरता दिवस की तैयारी को लेकर फाइनल रिहर्सल किया इस दौरान पुलीस उप महनिरिक्षक सुदर्शन प्रसाद मंडल ने बताया कि यहां कुल 14 प्लाटून के दौरा राजपाल को सलामी दी जाएगी जिसमें संताल परगना के सभी जिलो के सशस्त्रबल शामिल होंगे उपायुक्त ए दुड्डे ने बताया कि राजपाल पुलिस लाइन मैदान में सुबह 9 बच कर 5 मिनट में ध्वजा रोहन करेंगे कारे करम को लेकर जिला प्रसासन के द्वारा सारी तैयारी पूरी कर ली गई है इसमें स्वतंद्रता दिवस के एक दिन पूर्व 14 अगस्त को दुमका पहुचेंगे समारों को लेकर पुलिस लाइन मैदान को दुलहन की तरह सजाया गया है दुमका से आर के नीरद की रिपोर्ट भाजपा के राष्ट उपध्यक्च रगवर्दास और जमशेदपूर सांसर्थ विद्धुत्वरण महतो के नेत्रतु में मेरी माटी मेरा देश अभियान तथा हर घर तिरंगा अभियान का आज विधिवत शुभारम हुआ मौके पर पूर्व मुख्यमंत्री रगवर्दास ने आज जन की सराहना की जन भागेदारी के साथ मेरा देश मेरी माटी हर घर तिरंगा हर दिल तिरंगा हर घर में लोग स्विच्छा से जन्दा खर दे अपने घर में जन्दा बाढ़े इस अउसर पर सांसद विद्दुत वरण महतो ने अभियान के संबद में विश्तरित जानकारी साजह की इस दोरान आम लोगों की भी भागीदारी दिखी और सभी देश प्रेम की भावना से ओत प्रोत नजर आए देश मेरी माटी यह हर देश के नौजवान जो भारत बासी है उसके अंदर यहां बिल्कुल एकदम बिलीन रहे और भारत के प्रती सच्चा प्रेम रखे भारत माता के प्रती हमेशा समरपित रहे मेरा देश मेरा माटी भारत माता की जाए यह सभी मिल के हम लोग इस कारिकरम को सफल बनाए हैं आगे भी बनाते रहेंगे गोर तलब है कि 9 अगस्त से जारी मेरी माटी मेरा देश अभियान के सिलसिले में विविध कारिकरम आयुजित हो रहे हैं राजेस लालदास की रिपोर्ट देश भक्ति के जोस और जजवे के साथ आज को डर्वा में तिरंगा यात्रा निकाले गई जुम्री तलिय के सुभास चौक से महराना प्रताब चौक तक खरीब साड़े तीन किलोमिटर की पदियात्रा में हजार उलोक शामिल हुए प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के एक आहवान पर हर घर तिरंगा के साथ साथ हर मन और हर दिल भी तिरंगा में नजर आ रहा है हमारे ये शश्वी प्रधान मत्री स्रे नरिंद्र भाई मोदी जी के एक आहवान पर हर घर तिरंगा हर घर तिरंगा हर दिल तिरंगा हर मन तिरंगा इसके तहत आज देखिए हजारो हजार की संख्या में एक आहवान पर हमारे सभी अधिभावक जन प्रबुध जन सभी मा उधर जुम्री तिलयया शहर में निकाले गए तिरंगा यात्रा में बड़ी संख्या में इसकूली बच्चे भी शामिल हुए। देशभक्ती धुनों पर हाथों में तिरंगा लहराते हुए इसकूली बच्चों का जोश और जजबा भी देखते ही बन रहा था। बच्चों ने कहा कि आज तिरंगा यात्रा में शामिल होकर उन्हें भी एक अलग अनुभूती का एहसास हुआ है। द्रम ये सब जाया अच्छा से। जगा महा पूरुषों की प्रतिमाओं पर श्रधा सुमन्धी अर्पित किये गए। कोडर्मा से गजंदर बिहारी की रिपोर्ट। इधर जारखंड समेट देश भर में आज से हर घर तिरंगा अभियान के भी शुरुवात हुई जो पंदरा अगस्त तक चलेगा। खूटी नगर पंचायत के भाजपा कारे करताओं ने शहर में तिरंगा यात्रा निकाली। इसमें शामिल अस्थाने विदायक निलकंड सिंग मुंडा ने कहा कि इससे देश प्रेम और स्वाभी मान तथा स्वाराज की भावना को बढ़ावा मिलेगा। तिरंगा यात्रा के करम में शहिदों का नमन भी किया गया। जामतारा जिले में हर घर तिरंगा अभियान को लेकर उत्सा का माहाल है। लोगों का मानना है कि प्रधान मंत्री की इस पहल से लोगों में देश भक्ति की भावना जागरित होगी। जामतारा के डागरों के साथ साथ जिला प्रसासन की पहल पर भी जिले के सभी प्रखंडों के प्रतेग पंचायतों में रास्ट ये धवज उपलब्द कराया जा रहा है। पंचायत के प्रतिनिध्यों के द्वारा भी ग्रामिनों को उनके घरू तक जाकर तिरंगा पहुचाने का कारे किया जा रहा है। हर जंता को संदेश बहुत अच्छा मिल रहा है और हम लोग की बहुत खुशी हो रहे हैं कि लगता है कि अर दो तीन दिन बचा है इसलिए पंदर अगस्त के लिए बहुत अच्छा हम लोग को संदेश देना चाहेंगे। घर घर तिरंगा योजना भारत सर्टार का जो है उसको पूरी तरह हम लोग अमल करेंगे मानिय अप्रण मंत्री नैणी मोदी जी के आहवान पर लोगों का देश भक्ती प्रेम चगा है और पूरे जोश से लोग तिरंगा को लगा रहे हैं। पंचायत के प्रतिनिधियों के द्वारा भी ग्रामिनों को उनके घरों तक जाकर तिरंगा पहुचाने का कारे किया जा रहा है। हर घर तिरंगा अभियान से निश्चित रूप से जारखंड समें देश भर में एक नई उर्जा का संचार हुआ है। जामताडा से सुभाष प्रसाद की रिपोर्ट हर घर तिरंगा अभियान की सफलता को लेकर रामगर प्रधान डाग घर विभिन माधमें से लोगों को जाग रूप कर रहा है। हर घर तिरंगा अभियान को लेकर रामगर का प्रधान डाग घर अपनी सक्रिय भूमिका निभा रहा है। इस डाग घर के कॉंटर से 25 रुपे में लोगों को तिरंगा उपलब्ध कराया जा रहा है। प्रधान डाग घर की पोस्ट मास्टर सरोजनी परसाद ने बताया कि डाग घर को 11,000 तिरंगा उपलब्ध कराया गया है जिसमें 9,000 से ज़्यादा तिरंगा बिख चुके हैं। यहां जो हर घर तिरंगा का भियान चल रहा है उसमें मैंने बहुत सारे ये परचार परचार भी की हैं। रैली निकाली हैं और हर तिरंगा एक 25 रुपया पर रेट रखा गया है और सारे जगा मैंने उसका परचार गिया है। इधर रामगर सब डिविजन में कारेरत असिस्टेंट सुप्रेटेंडन आफ पोस्ट नवीन अगरवाल ने बताया कि प्रभात फेरी और बाइक रैली के माध्यम से लोगों को हर घर तिरंगा अभियान के प्रती जागरू किया जा रहा है। यहाँ पे काउंटर में 65 रुपे में तिरंगा उकलब्द कराया गया है। इसके लिए काफी तयारिया हमने सुरू से ही सुरू कर दी थी। हमने प्रभात फेरी निकाली है। प्रभात फेरी के बाद हमने आज बाइक रैली भी निकाली है। हमने कई इस्तिहार दिया गया ह और लोकल नीव शालेज में भी इसके बताई गई है देश के रास्ट ये धवज से हर किसी की भावनाएं जुड़ी हैं ये वो तिरंगा है जिसकी आन बान की खातिर ना जाने कितने स्वतंतरता सेनानियों और गुमनाम नायकों ने कुर्बानिया दी तब जाकर देश अमरित महतसो कारिकरम के अंतरगेत गुमला के नौरतन गढ़ में केंद्रे संग्रक्षित स्मरक महल और मंदिर परिसर में भारते पूरातत्व सर्वेक्षन की राची इकाई द्वारा विर्ख्षार उपन की शुरुआत की गे इसके तहत पूरे स्मरक परिसर में 300 से अधि कारियों का साथ मुख्य अतिति के तौर पर अब्दुल फारूख तथा युवा एवं खेल मंत्राले के जिला प्रभारी समेत एंसी सी क्याडेटों की भागीदारी रही परधान मंत्री नरंद मोदी की पहल पर देश भर में श्रम जीवियों को भी सम्मान मिल रहा है दिल्ली में आईजवित इस बार के स्वतंतता दिवस समारों में श्रम जीवी भी खास महमान होंगे गड़वा के मजदूर सिकंदर उराओं को भी समारों में शामिल होने का अन्योता मिला है जिससे वे काफी खुश है है हम लोग मैजदूर है दिल्ली नीव पार्लेमेंट में काम करते थे गतंतर दिवस में हम लोग का मतलब बुलाया गया था हम लोग गय थे प्रेड में सामील हुए थे और उद्गाटन में पर्धान मंत्री जी बुलाये ग्रूप फोटो पूजास्थल में वहां भी गया ह गिडिडी के लाल शहीद अजय कमाराय का पार्थिव शरीर आज़्यमु कश्मीर से उनके पैत्रिक गाउन लाया गया उनके पार्थिव शरीर के अंतिम दर्शन के लिए जन सेलाब उमर पड़ा केंद्रे राजमंत्री अनपुना देवी ने भी उनकी शहदत को सलाम किया एक जवान वाडर पे खुलवावा में जो आज बोली बारी में उनकी वो सहीद हुए है उसे प्रशन को प्रते सुधास मनातिक करते हैं और जो परीजन है परीजन को भी सुर्शक्ती दे ये कठीन दुक्ती घड़ी जेलने के लिए अभी उनके पिताजी से भी बात हुई पिताजी कभी सब मिलकर अम लोगोंने आज़स वना है राची में आज नेशनल लाइब्रेरियन्स डे का आयूजन किया गया इस मौके पर वक्ताओं ने पुस्तकाले और पुस्तकाले धक्षों की भूमी का पर चर्चा की पुस्तकाले के जनक डॉक्टर S.R. रंगनाथन के जन्म दिन को राश्टिये पुस्तकाले धक्षों दिवस के रूप में मनाया जाता है इस मौके पर राची में आज पुस्तकाले सूचना सेवाओं में आर्टिफिशियल इंटिलेजिंस विशे पर एक सेमिनार का आयूजन किया गया इस मौके पर स्टेट इंस्टिटूट और रूरल डेबलप्मेंट सर्ड के निदेशक राजिस सीन्ने कहा कि पुस्तकाले के जनक डाक्टर S.R. रंगनाथन के जनमदिन को पुस्तकालय धक्ष दिवस की रूप में मनाया जाता है उन्होंने कहा कि इस शेत्र में हो रहे बदलाव को जानने और अपनाने की जरूरत है एक अच्छा इनिशियेटीव है यहाँ पे हम लोगों ने डिसकस किया काफी विस्तार से क्या चेंजेश हो रहे हैं जो पुस्तकाल है एक विधा के स्वरूप किस तरीके से जो है परिवर्तित हो रही और उन चुनातियों को हमें कैसे जो है आत्मसाद करते हुए इसमें नेत जो परिवर्तन क्याव शक्ता है उसको सुनिश्चित करना है इसमें हम लोगों ने विस्तरी चर्चा की इस मौके पर जार्खन रक्षा शक्ती विश्विदालय के रजिस्टार करनल राजिस कुमार और डॉक्टर भासकर करनन ने कहा कि समय के इस बदलते दौर में पुस्तकालय के रूप रेखा में भी काफी बदलाव देखने को मिल रहा है तकनीक ने पुस्तकालय को और भी अधिक व्यापक बना दिया है एक समय था जब लोग पुस्तकालाय में जाते थे लेकिन अब ऐसा दौर आ गया है कि तकनीक के माध्यम से पुस्तकालाय खुद लोगों तक पहुच रहा है जो जारखंड में जिला है यह लोग बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और लाइबरेरी जो है वो अब एक फैशन से जरूरत के तरफ बढ़ चुका है जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पुस्तकालाय को सूचना केंद्र की संग्या दी जाती है लोगों की सामाजिक और आर्थिक और शक्ताओं के लिए भी सूचना की आशक्ता होती है जिसकी पूर्ती पुस्तकालाय करता है राची से करमवीर की रिपोर्ट और अब कुछ खबर राजी के विभिन जिलों से राची के चुटिया केतारी बागान इस्थित प्रसिध सुरेश्वर महादेव मंदिर से आज अखंड भारत संकल्प के साथ तिरंगा पदयात्रा निकाली गई जिसमें सांसद संजे सेट और विधायक सीपीसी सामिल हुए हर घर तिरंगा अभियान के तहट उपराजधानी दुंका में तिरंगा यात्रा निकाली गई रास्टिय जैगोस के साथ या यात्रा शहर के प्रमुक इलाकों से गुजरी इस क्रम में शहर में स्थापित महापूरुसों की प्रतिमाओं पर कृतग्य लोगों ने मालारपन किया पूर्व समाज कल्यान मंत्री लुईस मरांडी और अन्य गणमाने लोग इस तिरंगा यात्रा में शामिल हुए विभाजन विभीशी का स्मृती दिवस की पूर्व संधय पर आजरांची के रातू रोड इस्थित राधा कृष्ण मंदिर भवन में पंजाबी हिंदू समाज के द्वारा संगोष्ठी तथा प्रदर्शनी का आजन हुआ जिसमें विधायक सीपी सी बेशामिल हुए इस उसर पर उपस्थित बुजूर्गों को शाल, मोमेंटो एवं तिरंगा जंडा दे कर समानित किया गया दुमका में नहरू युवा केंद्र दुआरा, मेरी माटी मेरा देश अभ्यान के तहट जिला स्कूल के आदिवासी कल्यान बालक शात्रवास परिसर में पौधर ओपन किया गया इस कारिकरम के माध्यम से दुमका को ग्रीन सिटी बनाने का आहवान भी किया गया मौके पर कई शात्र उपस्थित थे कोडर्मा में स्वतंतरता दिवस समारों को लेकर मुखे समारों अस्थल बागी टार स्टेडियम में फूल ड्रेस रिहसल हुआ इस दोरान उपायुक ने कारिकरम के सफल आयुजन हेतु अधिकारियों को आश्यक निर्देश दिये गोड़ा के गांधी मैदान में आश्वतंतरता दिवस समारों का अंतिम परेड पूरवा भ्यास हुआ इस दोरान जिले के वरिष्ट पुलिस और प्रशाषनिक अधिकारी मौजूद थे उपायुक ने हर घर तिरंगा भियान को लेकर जिलेवासियों से अपने अपने घर पर पूरे सम्मान एवम नियम के साथ रास्टिय धवज लगाने की अपील की चत्रा पुलिस अधिक्षक राकिस रंजन और उप विकास आयुक्त उतकष गुपता ने अस्थानिये जवाहलाल नहरू स्टेडियम पहुँच कर स्वतनतता दिवस की अंतिम तैयारियों का जाजा लिया इस दोरान जंडो तोलन, रास्टगान और परेड समित अन्य कारिकर्मों का पुर्वा भयास हुआ हजारिबाग में स्टनतता दिवस के अवसर पर जील परिसर में हजारिबाग हस्तशिल्प मेला दो हजार तेईस का आईजन होगा जिले की उपायुक्त ने इस बात की जानकारी देते हुए बताया कि अस्थानिय कारिगरों के द्वारा निर्मित उत्पादों को उचित बाजार दिलाने तथा स्वारोजगार के नए आयाम गढ़ने के उद्देस से हस्तशिल्प मेला का आईजन किया जा रहा है विधायक रनधीर कुमार्सी ने धनबाद के मेगा स्पोर्ट्स कॉम्पलेक्स स्टेडियम में विहंगम योग के तत्वाधान में दो सितंबर से आयुजित होने वाले 5101 कुंडिये महायग की तयारी को लेकर धनबाद उपायुक्त बरून रंजन से मुलाकात की और पोन बिंदों पर चर्चा किया उन्होंने यग अस्थल का भी निरक्षन किया राची के जेपी मार्केट धुर्वा में आज रक्त दानशिविर संपन हुआ इस दोरान रिम्स के लिए कुल 33 यूनिट रक्त का संग्रह हुआ जार्खन की जीवंधारा कही जाने वाले स्वन पर यात्रा निकाल कर लोगों को जागरुक किया अन्त में मुख्य समाचार एक बार फिर डुम्री उप्टनों के लिए एंडिये ने आज सुपाठी की यशुदा देवी को बनाया उमीद्वार जामुमों की बेबी देवी और आज सुपाठी की यशुदा देवी 17 अगस्त को करेंगी नामंकर संकल प्यात्रा के मदे नजर भाजापा की हुई बैठक साथ चर्नों में प्रदेश भर में होगी यात्रा जन सभाओं का होगा आयुजन शहीदों से जुड़े धरोहर और धार्मी कस्थल भी होंगे पड़ाओ स्वतन्तरता दिवस समारों को लेकर राजभर में हुआ अंतिम पूर्वभ्यास हर घर तिरंगा और मेरी माटी मेरा देश अभियान को लेकर भी कई कारिक्रम आयुजित और गिरीडी के लाल शहीद अजय कुमार राय का पार्थिव शरीर पहुंचा पैत्रिक गाउं अंतिम दर्शन के लिए उमड़ा जन सेलाब केंद्रे राजिमंत्री अनपुना देवी ने शहादत को किया सलाम